अगर आप खुद को मैथ में कमजोर मानते हैं तो इसका अर्थ क्या हुआ बच्पन से आपके टीचर दोज सब ने आपको बोला कि आप मैथ में कमजोर है आपने जब खुद मैथ करने की कोशिश किया तो बड़ी मुश्किल से आप मैथ कर पाए और यह सिलसिला चलता ही रहा आपके दिवाग में यह बात घर कर गया कि आप मैथ में कमजोर है बस मैथ देखते ही आप भागने लगते हैं अब मैं आपसे पूछता हूँ कि सच्चाई क्या है क्या आप जब बजार में जाते हैं और कोई समान ख़एते हैं तो दुकानदार को ज़्यादा पैसा दे कर आ जाते हैं क्या अगर आप कोई picture देखते हैं, तो picture की story आपको समझ नहीं पाते हैं? मैं जानता हूँ कि ऐसा आपके साथ नहीं होता है, आप मंद बुद्धी के नहीं हो, मेरी सुनो तो math में कंजोर कोई नहीं होता है, या तो उसका समाज, उसके teacher जो आपको math समझा नहीं पाए, और सार मैत में कंजोर हैं, अब देखो, आपने एक सपना देखा है, एक सरकारी नौकरी, एक सही सपना है, एक वाजीब सोच है, जीवन को समारने का सही मौका है, आपको बस एक कदम आगे बढ़ाना है, और सही दिशा में बढ़ना है, भुल जाओ, आप मैत में कंजोर हो, जान ल करें को मैथ समझाना नहीं आता है और जिस तरह से हम आगे चल कर मैथ सिखेंगे दोस्त केवल दस दिन में यह बोलना छोड़ दोगे की आप मैथ में कमजोर हो आईए जड़ा देखें कि मैथ वास्ताओं में है क्या मान लीजिये एक मैथ के सवाल को आपने पढ़ा और हल कर दिया मगर मैं उस मैथ का हल नहीं कर पाया इसका मतलब क्या निकला मैथ को परते ही आपको पता चल गया कि आपको करना क्या है और आपने किया जिससे मैथ हल हो गया मगर मैथ परकर मैं यह नहीं पता कर पाया कि मुझे क्या करना है बस इसलिए मैं मैथ नहीं कर पाया दूसरा कारण ये भी हो सकता है कि मुझे भी पता था कि इस मैत को कैसे हल करना है मगर गुना भाग ठीक से नहीं कर पाया इस कारण में इसका हल नहीं निकाल पाया बस जिसको मैत आता है और जो मैत में कमजोर होते हैं उनमें अंतर इतना ही साही होता है और दोस्त जान लो कि यह इतनी छोटी समश्या है और आप नहा किस से परिशान हो रहे हो फिर से मैं दोराता हूँ कि मैथ में स्मार्ट होने के लिए आपको दो बातें जानना आवश्यक है पहला मैथ को देखते ही आपको समझ में आ जाना चाहिए कि आपको करना क्या है या दूसरे शब्दों में बोलू तो मैथ को हल करने के लिए स्टेप्स क्या होंगे शॉर्ट में बोलू तो मैथ करने के लिए स्टेप्स जानना जरूरी होता है अब देखें कोई भी चैप्टर ले लें जैसे पतिशत जिसमें रेलवे जैसे हायर सेकेंडरिया इंटर के लेवेल के जो मैट आते हैं वो 20 से 30 टाइप के होते हैं इसको मैंने दोड़ा कर बोला कोई अनंत नहीं होते हैं दो दिन के दो दो घंते की कोशिश से आप इसमें महारत हो जाएंगे याद रखें मैट के स्टेप्स को जानना एक नाले को पार करना होता है कोई सागर को पार करना नहीं होता है यह हर आदमी की बस की बात है, आज तक मुझे ऐसा कोई नहीं मिला, जो मैत के स्टेप्स पर महारत हासिल नहीं किया, आप जान लो, आज तक जितने लोगों ने आपको बोला कि आप मैत में कमजोर हैं, वो गलत थे, ना कि आप मेरे साथ चले, आप हस्ते हस्ते सारे दुनिया को जो सोच आपके उपर है, उसे बदल कर दिखा देंगे, अब दुसरा पहलू है, जोर घटाओ, गुना भाग, देखने में तो बड़ा सिंपल लगता है, मगर प्रैक्टिस नहीं रहने के कारण, मैत हल करने में यही मुश्किल पैदा कर देते हैं, और आपके स्पीड को जीरो लेवेल पर ला देते हैं, मगर समश्या का समाधान भी बहुत ही आशान है, मैं पहले क्लास में दो दिन तक पतिशत का सवाल कराता हूं, फिर तिसरे दिन से सरली करन चालू करता हूं, मतलब सिंपलिफिकेशन, अर्था साथ दिन तक आप इतने सरली करन कर लेंगे कि आपके अंदर के नहग जो डर बैठा हुआ है, वो सब समाप्त हो जाएगा, और आपके भी मैत करने की स्पीड आप से आप बर जाएगा, यह मेरा आप से वादा है। पती दिन और आप आपना पीठ, खुद का पीठ, खुद थप थपाएंगे, यह मेरा वादा है आपसे, बस परसों से आप अपने दो घंटे फिक्स कर लें, परतिशत का वीडियो फाइल को परसों डाउनलोड करके पढ़ाय चालू कर दें। जो सरकारी नौकरी के लिए सपने तो देखते हैं, मगर मैट में कमजोर होने के कारण, जो वो मानते हैं, वो ऐसे एकजाम देने की सहस नहीं कर पाते हैं। आप कृपया उनसे इस फाइल को शेर करें, उन्हें भी इस क्लास को जोइन करने के लिए प्रेरीद करें। एक बात को जान ले, ग्रूप स्टडी, अर्थार ग्रूप में पढ़ाए एक अत्यंत कारगर माध्यम होता है। मेरे जीवन में ऐसा बहुत बार हुआ है कि मैंने किसी विशय को, किसी छात्र को ठीक से नहीं समझा पाया, मगर क्लास के दूसरे छात्र ने बड़े आसानी से ये कर दिखाया। इसलिए जरूर जरूर कम से कम दो मित्र को, दो रिलेटिव को इस प्रोग्राम के साथ जोड़ें। आईए, इस वादे के साथ ये क्लास चालू करते हैं, हम भी मैदान में उतर रहे हैं, हम भी जंग के लिए तैयार हो रहे हैं, और हम कोई ऐसे एरे गहरे नहीं हैं, हम खुद जुकते नहीं, जमाने को जुकाने की ताकत रखते हैं। दोस्त चलता हूँ, परसों फिर मिलूंगा, तब तक आप कम से कम आपके दो दोस्त को इस मुहीम के साथ अवश्य जोड़ेंगे, इस विश्वास के साथ आप से विदा ले रहा हूँ। साथ हीं साथ एक बात फिर से दो राता हूँ कि यह कोर्स हंडेट परसेंट फ्री है, एक रूपिया भी नहीं लगता है। धन्यवाद डीडी अकाडमी से डीडी रॉय। ओर, आप से रहा हूँ, अपस हो लेल हो जए हुआ इस और उन्यवाद जड़ेंगे, इस विदाओव हुआ है। झाल ऊतक है नहीं से भी शीं सरुब स्ड़िय।